नमस्कार, INBCN NEWS के हिंदी बुलेटिन के साथ मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। महाराष्ट्र की राजनीति में विकास पुरुष और कद्दावर नेता माने जाने वाले प्रदेश के वन सांस्कृतिक कार्य मत्स्य व्यवसाय मंत्री सुधीर मुनगंटीवार के चंद्रपुर के निवास पर गणेश चतुर्थी के शुभ मुहूर्त पर गणपति बप्पा विराजमान हुए। श्री गणेश की स्थापना पिछले कई सालों से अत्यंत सादगी भरे माहौल में परिवार के सदस्यों के साथ होती है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि मूर्ति को बाजार से खरीद कर नहीं लाया जाता, मूर्ति खेत से लाई मिट्टी से बनाई जाती है और पर्यावरण पूर्वक सिंदूर और तेल का इस्तेमाल कर सुधीर मुनगंटीवार अपने हाथों से गणेश मूर्ति को सजाते हैं। पर्यावरण को क्षति ना हो इसका पूरा ध्यान स्वयं रखते हैं और यही इस गणेश मूर्ति की विशेषता है। प्रदेश की जनता को धन धान्य सुख समृद्धि गणराया प्रदान करें, साथ ही अच्छी सेहत देने की प्रार्थना सुधीर मुनगंटीवार ने की। श्री गणेश के आगमन से पूरे देश में खुशी का माहौल है और सुबह से ही घर घर में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ गणपति की स्थापना की जा रही है। भाद्रपद की चतुर्थी से अनंत चतुर्दशी तक भगवान गणेश की विशेष पूजा और आराधना की जाती है। देश के कई हिस्सों में इसे गणेश उत्सव के रूप में मनाया जाता है। महाराष्ट्र का गणेश उत्सव तो पूरी दुनिया में लोकप्रिय है। गणेश चतुर्थी के दिन गणपति को घर लाया जाता है, उन्हें विराजमान करके उनका आशीर्वाद प्राप्त किया जाता है। शिव पुराण और गणेश पुराण के अनुसार भाद्र मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को गणेश जी का जन्म हुआ था। पौराणिक कथा के अनुसार माता पार्वती ने अपने अंग रक्षक के तौर पर भगवान गणेश को अपने शरीर पर लगे उपटन के लेप से तैयार किया था और फिर उनमें प्राण फूके थे। इसके पीछे भी कई पौराणिक कथाएं हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार जब वेद व्यास को महाभारत का ज्ञान हुआ तो उन्हें किसी ऐसे विद्वान की जरूरत थी जो उनके कहे को शब्दांश लिख सके। उन्हें तीनों लोक में सबसे उपयुक्त विद्वान भगवान गणेश ही लगे। कहते हैं कि भाद्रपद की शुक्ल चतुर्थी से चतुर्दशी तक लगातार 10 दिन लगातार उन्होंने महाभारत का लेखन किया। ऐसा कहते हैं कि लगातार 10 दिनों तक लेखन के कारण गणेश जी के शरीर का तापमान बेहद बढ़ गया, इसलिए वेद व्यास ने गणेश को पास में ही बने कुंड में स्नान करवाया। इससे उनका तापमान सामान्य हो गया। शायद इसलिए 10 दिनों के बाद गणेश जी की मूर्ति को जल में विसर्जित कर दिया जाता है।
गणपती बाप्पा मोरया, जय गणेश देवा, आम्हा सर्वांना महाराष्ट्राच्या जनतेला सुखी ठेवा। आज आमच्या सर्वांसाठी आनंदाचा उत्सव आहे। सुखकर्ता दुःखहर्ता म्हणत सुखाची कामना व दुःख निवारणाची शक्ती ऊर्जा श्री गणेशाच्या चरणी प्रार्थना करून आज गणेशाची पूजा करून आपण करतोय।
महाराष्ट्राच्या जनतेला सुखी ठेवा, आम्हा सर्वांना आनंदी ठेवा, या महाराष्ट्रातील विघ्न दूर होऊ द्या. तू विघ्न हरताय, सुख करताय, भरभरून आम्हाला आशीर्वाद दे. मी पूजा करताना आमच्या परिवारासाठी आशीर्वाद मागितलाच, पण या महाराष्ट्राच्या जनतेने परिवाराचा सदस्य समजून आमच्यावर जे प्रेम केलं, या महाराष्ट्राच्या जनतेला सुद्धा सुखसमृद्धी दे, आनंद दे. हा आशीर्वाद श्री गणेशाच्या चरणी मागितला. अन्नदाता सुखी भव. दिल्लीचेही तख्त राखतो महाराष्ट्र माझा, ती शक्ती आम्हाला दे की आमच्या देशाच्या आत्मनिर्भर वसुधैव कुटुंबकम व जगाचा गौरवशाली देश म्हणून या देशाच्या सर्व जनतेला शक्ती ऊर्जा दे. आणि मला विश्वास आहे की श्री गणेश भगवान आम्हा सर्वांना शक्ती देईल, आशीर्वाद देईल.
चंद्रपुर से BCN NEWS के लिए सुनील तायडे की स्पेशल रिपोर्ट। दिग्रस शहर में मंगलवार को गणेश जी का हर्षोल्लास के साथ आगमन हुआ। गाजे बाजे के साथ लोग अपने बप्पा को घर ले जाने मूर्तिकारों के प्रतिष्ठानों और मूर्ति बाजार पहुंचे थे। इस मौके पर शहर के वड़वाला जिन में गणेश मूर्ति बाजार में भारी भीड़ नजर आई। यहां पहुंचकर लोगों ने गणेश जी की मूर्तियां खरीदी और ढोल ताशों के साथ इन मूर्तियों को वाहनों में बैठाकर अपने घर और गणेश मंडलों की ओर ले जाया गया। यहां पहुंचकर लोगों ने गणेश जी की मूर्तियां खरीदी और ढोल ताशों के साथ इन मूर्तियों को वाहनों में बैठाकर अपने घर और गणेश मंडलों की ओर ले जाया गया। शहर के लगभग सभी गणेश मंडलों के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं में उत्साह नजर आया। अपने गणेश मंडलों में गणेश जी की मूर्ति ले जाने से पहले विधिवत तरीके से पूजा कर मूर्ति को वाहनों में बैठाकर गणेश मंडलों ने बड़े ही शान से गणेश जी की आगमन का जुलूस निकाला। शहर ही नहीं बल्कि दिग्रस तहसील के ग्रामीण इलाकों में भी बड़े पैमाने पर गणेश जी की आगमन की खुशियां एक महोत्सव के रूप में मनाई जा रही है। दिग्रस शहर से गणेश जी की मूर्ति खरीदकर गांव देहातों की तरफ जाते हुए वाहन जगह-जगह पर नजर आए। इस दौरान शहर के मनोरा चौक, छत्रपति शिवाजी चौक, जूना पेट्रोल पंप परिसर सहित पुसद रोड पर बड़े पैमाने पर आम नागरिकों को यातायात की समस्या का सामना करना पड़ा। इस दौरान दिग्रस शहर ट्रैफिक पुलिस विभाग की लापरवाही भी नजर आई, क्योंकि बड़े देर तक वाहन चालकों को ट्रैफिक की समस्या से जूझना पड़ा। बहरहाल आगामी दिनों में गणेश उत्सव के चलते शहर में यातायात की समस्या बनी रहेगी। इस बात को ध्यान में रखते हुए दिग्रस शहर यातायात पुलिस इस ओर ध्यान दे, ऐसी मांग नागरिकों द्वारा की जा रही है। INBCN NEWS के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट। सौभाग्यवती महिलाओं द्वारा अपने अखंड सौभाग्य तथा अविवाहित युवतियों द्वारा मनवांछित वर पाने हेतु सोमवार को हरतालिका तीज का व्रत रखा गया।
तीज में पांच बार पूजन करने का नियम है। महिलाओं ने सर्वप्रथम ब्रह्म मुहूर्त में पूजन किया, फिर सूर्योदय के बाद और गोधूली बेला में और उसके बाद रात्रि शिव पार्वती का पूजन किया गया। फिर सूर्योदय के बाद तथा गोधूली बेला में और उसके बाद रात्रि शिव पार्वती का पूजन किया गया। शहर के सभी माता मंदिरों एवं घरों में फुलेरा बांधा गया एवं विभिन्न तरह के पकवानों का भोग भगवान को लगाया गया। एक दूसरे के घर महिलाओं ने रात्रि जागरण करते हुए मंगल गीत गाए और भजन कीर्तन करके मंगलवार सवेरे तीज का शहर के मध्य स्थित छोटे तालाब और कुलभैरा नदी के प्रभावित जल में विसर्जन किया गया। महिलाओं द्वारा सोलह श्रृंगार कर एक दूसरे को हल्दी कुमकुम लगाया गया और सुहाग की सामग्री भेंट की गई। सभी घरों में उत्सव जैसा माहौल देखने को मिला। महिलाओं ने शुभ मुहूर्त में पूजन करते हुए अखंड सौभाग्य की कामना के साथ ही घर परिवार की सुख समृद्धि की कामना की। छिंदवाड़ा से INBCN NEWS के लिए गजानन बोरकर की रिपोर्ट। मंगलवार से चौरई नगर में कथा वाचक राम भद्राचार्य के श्रीमुख से नौ दिवसीय श्री राम कथा का वाचन रेलवे फाटक के पास कूड़ा अमरवाड़ा रोड में दोपहर तीन बजे से छह बजे तक किया जाएगा, जिसको लेकर समिति द्वारा पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। इस कार्यक्रम को लेकर आज दोपहर 12 बजे से स्टेडियम ग्राउंड से कथा स्थल तक भव्य कलश यात्रा निकाली गई, जिसमें हजारों की संख्या में सिर पर मंगल कलश रख मंगल गीत गाते हुए महिलाएं नगर भ्रमण कर कथा स्थल पहुंची। सभी महिलाएं लाल पीले वस्त्र धारण किए हुए थी। कल से दोपहर तीन बजे से छह बजे तक नौ दिवसीय कथा का आयोजन होगा। गौरतलब हो कि रामभद्राचार्य पहली बार छिंदवाड़ा चौरई में कथा का वाचन करेंगे। कार्यक्रम में आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के अलावा अन्य जिलों से भी राम भक्त कथा श्रवण करने पहुंचेंगे। छिंदवाड़ा से INBCN NEWS के लिए शेखर राजपूत की रिपोर्ट। स्थानीय अपराध शाखा अकोला ने दो पहिया और चार पहिया वाहन चोरों के एक गिरोह को गिरफ्तार किया और कुल पाँच लाख रुपए के अपराध का खुलासा किया। स्थानीय अपराध शाखा अकोला के पुलिस निरीक्षक शंकर शेलके ने स्थानीय अपराध शाखा की जांच टीम को अकोला शहर में बड़ी संख्या में चोरी हुए दो पहिया और चार पहिया वाहनों की खोज करने और अपराध का खुलासा करने का आदेश दिया। दिनांक 18 सितंबर 2023 को nagpur से गोपनीय सूचना एवं तकनीकी जांच पर आरोपियों के नाम जोमन अखलाक अहमद उम्र 20 वर्ष निवासी भालदारपुरा गांधीबाग के पास nagpur, शेख अमजाद शेख आजम उम्र 19 वर्ष Hamza plot Washim bypass Akola H three Gandhibagh के पास nagpur का कड़ू पोस्ट रामदास सेठ क्षेत्र से चोरी एक टाटा एस के M H thirty A B one seven five nine kilometre चार लाख रुपए, Splendor C M H thirty B three six nine four kilometre पचास हजार रुपए, H F deluxe C M H thirty B J eight six six three kilometre पूर्व यह रामदास पेठ में दिया गया था। उक्त कार्रवाई माननीय पुलिस अधीक्षक संदीप घुगे, माननीय अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अभय डोंगरे के मार्गदर्शन में पीएन शंकर शेलके स्थानीय अपराध शाखा अकोला, गोपाल जाधव, एएसआई दशरथ बोरकर, पोइकोन फिरोज खान, उमेश पराय, गोकुल चौहान, प्रमोद डोईफोड़े, भास्कर धोत्रे, एनपीसी कुशाल नेमाड़े, प्रधान आरक्षक आकाश मानकर, प्रधान आरक्षक धीरज वानखेड़े, मोहम्मद आमिर, अभिषेक पाठक, अंसार अहमद, लीलाधर खंडारे, स्वप्निल खेड़कर, स्वप्निल चौधरी, साइबर आशीष अमले, ड्राइवर प्रशांत लोखंडे ने किया। INBCN news के लिए अकोला से असागर खान की रिपोर्ट। हरतालिका व्रत के करने से भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन के सभी कष्ट दूर होते हैं। ऐसी पुराण काल से मान्यता चल रही है। हरतालिका तीज का पर्व भगवान शिव और माता पार्वती के अटूट रिश्ते को ध्यान में रखकर किया जाता है। इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके पूजा अर्चना करती हैं और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके पूजन अर्चन करती हैं और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। गौरी माता की आराधना कर पूजा पाठ और उपवास रखकर मनोकामना करती हैं। हरतालिका तीज का व्रत किया जाता है। यह पर्व हर वर्ष भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि को मनाते हैं। इस व्रत के करने से भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है और जीवन के सभी कष्ट दूर होते हैं। हरतालिका तीज का पर्व भगवान शिव और माता पार्वती के अटूट रिश्तों को ध्यान में रखकर किया जाता है। इस दिन महिलाएं सोलह श्रृंगार करके पूजा अर्चना करती हैं और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त करती हैं। साथ ही फिर हरतालिका तीज की कथा सुनती हैं। हरतालिका तीज की कथा सुनने व पढ़ने मात्र से भगवान शिव और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है और सुख, शांति और समृद्धि में वृद्धि होती है। पारशिवनी शहर में महिलाएं बड़ी श्रद्धा से इस पर्व को मनाती हैं। वह उपवास रखकर मां गौरी की पूजा करती हैं। अगले दिन सभी महिलाएं सज धज कर गौरी माँ की आराधना कर गौरी माँ का भावभीनी विसर्जन करने तालाब, नहर, नदी पर जाकर करती हैं। आज मंगलवार की सुबह से ही घोघरा महादेव देवस्थान पेश नदी महिलाओं की भारी भीड़ गौरी माँ को विदाई देने पहुंची थी, जहां महिलाओं द्वारा नदी किनारे विधिवत पूजा अर्चना कर बड़ी धूमधाम से हरतालिका तीज व्रत मनाया गया। आज के दौर में देखा जाता है कि कई युवतियां लव मैरिज को लेकर उत्साहित रहती हैं। कई जगहों पर प्रेम विवाह के कारण कई लोगों का परिवार अच्छे से चल रहा है, लेकिन कई प्रेम विवाह करने वालों के जीवन में कला होने की भी तस्वीर हमने देखने को मिलती है। अक्सर दोनों परिवारों के बीच बहस और झगड़े भी होते रहते हैं। कभी-कभी जीवन घातक प्रकार भी होते हैं। इस समस्या को ध्यान में रखते हुए गोंदिया जिले के सालेकसा तालुका के अंतर्गत आने वाले गांव नामभा की ग्राम पंचायत ने एक अनोखा फैसला लिया है। गांव की पंचायत ने केवल उन लोगों को विवाह प्रमाण पत्र जारी करने का प्रस्ताव पारित किया है जिनके पास प्रेम विवाह के लिए परिवार की अनुमति है। ग्राम पंचायत की ओर से सभी को प्रस्ताव की कॉपी सौंप दी गई है। तो आइए देखते हैं INBCN NEWS की ये खास रिपोर्ट। यहाँ गोंदिया जिले के सालेकसा तालुका के अंतर्गत नानवाह ग्राम पंचायत है और यहाँ के सरपंच, सचिव और सदस्यों के साथ-साथ ग्रामीणों की सहमति से एक प्रस्ताव पारित किया गया है। यह पहली ग्राम पंचायत है जिसने यह संकल्प लिया है कि यदि कोई युवक युवती प्रेम विवाह करना चाहता है तो उसके लिए दोनों के परिवारों की सहमति होना आवश्यक है।
तभी उन्हें ग्राम पंचायत द्वारा विवाह प्रमाण पत्र जारी किया जाएगा, अन्यथा नहीं विवाह प्रमाण पत्र प्राप्त करें। आज हम बड़ी संख्या में अलग अलग जाति धर्म के लड़के लड़कियों के प्रेम विवाह देखते हैं, लेकिन कई लोगों के जीवन में इससे कुछ दिनों बाद परेशानियां पैदा होती हैं, दुनिया बर्बाद हो जाती है। उसी तरह प्रेम विवाह के कारण झगड़े भी होते हैं, दो परिवारों के बीच भी देखा। इसे देखते हुए ग्राम पंचायत नानवा के सरपंच सदस्यों और ग्रामीणों ने मिलकर एक गांव में एक प्रस्ताव पारित किया कि यदि प्रेम विवाह करने वाला कोई व्यक्ति ग्राम पंचायत से विवाह प्रमाण पत्र चाहता है तो ग्राम पंचायत विवाह प्रमाण पत्र जारी नहीं करेगी, दोनों के परिवारों की सहमति के बिना। इसके पीछे मुख्य उद्देश्य यह है कि प्रेम विवाह के बाद दोनों परिवारों के बीच कोई झगड़ा ना हो और दोनों परिवारों के बीच कोई मनमुटाव ना हो, जिससे गांव में माहौल अच्छा रहे। इसके लिए यह प्रस्ताव पारित किया गया है। ग्राम पंचायत एवं इसका क्रियान्वयन भी इस ग्राम पंचायत द्वारा प्रारंभ कर दिया गया है। ये प्रस्ताव कितना कारगर होगा ये तो वक्त ही बताएगा। एक तरफ जहां महाराष्ट्र सरकार अंतर्राज्यीय प्रेम विवाह को बढ़ावा देने के लिए बड़ी मात्रा में सब्सिडी दे रही है, वहीं दूसरी तरफ नानवा जैसी ग्राम पंचायत ने ऐसा प्रस्ताव पारित किया है जिससे प्रेमी जोड़े हैरान हैं। अब यह देखना अहम होगा कि सरकार इसे किस भूमिका से देखती है।
हमारे ग्राम पंचायत ने निर्णय लिया है कि अगर जब लड़का लड़की एक दूसरे से प्यार करते हैं तो लव मैरिज करना चाहते हैं, लव मैरिज, तो उन्होंने हमारे ग्राम पंचायत ने ये लिया है कि पहले जब दोनों के घर की सहमति हो तभी शादी हो, और यही अच्छा है क्यों और तभी प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। अच्छा है।
सर, आज समाजामध्ये अ, प्रेमविवाहाचं युवा युवतीमध्ये प्रकरण वाढलेले आहेत. या अशा प्रेमविवाहामुळे गावामध्ये दोन समाजामध्ये किंवा दोन परिवारामध्ये वादविवाद सुरू होतात. त्यामुळे जे संबंधित परिवार आहेत, जे लग्न करतात, प्रेमविवाह करतात, त्यांचे जे संबंधित परिवार आहेत त्याला एक मनस्ताप आणि एक म, त्रास सहन करावा लागतो, समाजामध्ये बदनामी सहन करावा लागतो. त्यामुळे असे अप्रिय घटना होत असतात समाजामध्ये. म्हणून आम्ही ही असे एक समा ग्रामसभामध्ये निर्णय घेतला की जेव्हापर्यंत दोनही परिवाराचे मुलामुलींचे सहमती राहणार नाही तोपर्यंत आम्ही स- ग्रामपंचायतला त्यांची विवाह.
तर म्हणजे मी सरपंच साहेबांना सगळं सहमत आहे की यांच्या त्यांचा तो हा मजबूत त्यांचा निर्णय चांगला आहे आणि ज्या याच्यामध्ये जो आपले परिवार आहेत आपल्या मुलाबाळांकडे ते बरोबर लक्ष देतील आणि त्यांना वेळोवेळी म्हणजे ते सहमत करतील की बेटा आपल्याला असं नाही करायचं आहे आणि असं वागायचं आहे, ते आपल्याला प्रोत्साहन म्हणजे सहमत देऊन आणि याच्यानंतर मुला मुलींनाही फरक पडेल की नाही आपण असे नाही वागले पाहिजे. आपण जसं.
ग्रामपंचायतने आमसभेमध्ये जो निर्णय घेतला आहे प्रेमविवाहामध्ये जर आपल्या कुटुंबाची, दोन्ही परिवाराच्या कुटुंबाची जर सहमती नसेल, विवाह दाखला देणार दिला जाणार नाही. हे निर्णय याच्यासाठी घेतलं गेलं कारण की मनसंतापापासून दोन कुटुंबामध्ये हे विवाद विकोपाला जाऊ शकतात आणि त्यानंतर आपण बघितलं आहे की सैराट पिक्चरमध्ये जे कहाणी घडली तसे कहाण्या आज आज आजकाल घडताना दिसतात. तर तसे प्रकरण व्हायला नको किंवा दोन परिवारामध्ये किंवा दोन गुटांमध्ये आपल्या गावात तंटे व्हायला नको, याच्यासाठी असे निर्णय घेणे जरुरीचे आहे. दोन्ही.
गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट। फिलहाल हिंदी बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए BCN news के साथ। नमस्कार।